बार्मे शेहर के लक्षमी नगर में एक विवाहिता के साथ उसके पती और ससुराल पक्ष के अन्ने लोगों त्वारा दहेज के लिए मारपीट करने का मामला सामने आया है पेडिता आशा ने बताया कि उसका विवा किशोर कुमार जाट के साथ पांच वर्स पहले हुआ था लेकिन उसका पती साथ ससुर जेट और ससुराल पक्ष के अन्ने लोग आये दिन उसके साथ दहेज को लेकर मारपीट करते हैं रविवार को उसके पती और अन्य लोगों ने उसके पीहर लक्ष्मी नगर में आकर धारदार हतियारों से जान लेवा हमला कर उसे गंभीर घायल कर दिया। महिला थाना पुलिस ने पेड़िता की रिपोर्ट के आधार पर मामला दर्ज किया है। बाडमिर कुतवा ली हलके में अपनी पत्नी और महज आठ महीने के मासूम को जान से मारने की नियत से हमला करने का संसनी खेज मामला सामने आया है। मामले को लेकर गंभी रूप से घायल पीड़िता जहां स्पताल के बिस्तर पर अपने मासूम के साथ है वहीं पुलीस ने मामला दर्ज कर मामले की जांसू की है। किशोर कुमार के साथ हुई थी। उस वक्ते घरवालों ने समर्थिकनू सार दहिज दिया था। लेकिन साधी के महज एक साल बाद उसका पती किशोर कुमार, सास, पांची देवी, ससूर, नालना राम, नननद हेमी, जेट सांगा राम, जेट जसू, निवासी, इशर, पु करने की अपनी गलती को शुकारा और आगे इस तरह की परतारदा नहीं करने का वायदा करके उसको उसके घर ले गए। लेकिन आसा के साथ फिर भी मानसिक और सारी परतारदा का दौर जारी रहा। आशा के मताबित सभी परतार नाओ के बीच उसने अपने पैरों पर खड़ा होने काठाना। पिडिता के मताबित 26 सित्मबर को उसकी रीट परीक्षा के लिए वह लक्षुन नगर में किराय के कमरे पर रहकर तयारी कर रही थी। तब ही उसका पती किशूर कुमार और अन् मां बीच बचाओ करने के लिए आई तो उसके साथ पे भी मार पिट की गई। इतना ही नहीं। इन दरीदों ने उसके आठ मा के बच्चे को पकड़ कर गला दबा कर उसको जान से मारने की कोशिश की। दोनों महिलाओं के चलाने पर परोस के लोग बीच बचाओ के लिए और आरोपी घटनायस से भाग गए। अब आशा ने पूरे मामले को लेकर महिला थाने में मामला दर्श करवाया है जिसकी जार्च महिला थाना अधिकारी राम परताप सिंग कर रहे हैं। मामले में सबसे दुखत पहल हुए है कि वैता खुद के पैरों पर खड़ा होने के लिए शक्षक भरती परीक्षा में सामिल हुई थी जो कि उसके पती और सस्रौाल पक्ष को नागवार गुजरा और उसको जान से मानने की नियत से उसके उपर जान लिवा हमला किया अब देखने वाली बात है कि इस मामले को लेकर पुलिस कितने कठोर कदम उठाती है जबकि आरोपी स्यों पुलिस कर्मी होने के चलते पिडिता पर राजी नामे का जबरदस्त दबाव बना जा रहा है